गण नायकाय गण देवताय गणाध्यक्षाय धेमाही गुण शरीराय गुण मंडिताय गुण शानाय धेमाही गुणाधीताय गुणाधेशाय गुण प्रविष्टाय धेमाही एक दंताय वक्र तुंडाय गउरी तन्याय धेमही गजेशानाय भाल चंद्राय श्री गणेशाय धेमही ओम श्री गणेशाय नमः नमश्कार भगतों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Great MS Voice में भगवान गणेश का दिव्य आशिरवार आपको जीवन की चनोतियों से निपटने के लिए शक्ति, साहस और ज्यान परदान करें आप सभी को विनायक चतुर्थी की हार्दिक शुबकाम नहें विनायक चतुर्थी के दिन जो भी श्रद्धालू, विगन हर्ता, भगवान शिरी गणेश जी की पूरी श्रद्धा भाव से पूजा करते हैं और कथा सुनते हैं, उन पर गणपती जी की विशेश क्रिपा बरस्ती है और उनके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं जो भी भक्त जन व्रत करते हैं, तो व्रत को खोलने से पहले गणेश चालिसा, संकट नाशक गणेश तोत्र का पाठ और गणेशी के आरती जरूर सुने या करें तो आज की वीडियो में मैं आप के लिए विनायक चतुर्थी के संपोन कथाएं और गणेश चालिसा, संकट नाशक गणेश तोत्र और गणेशी के आरती लेकर आई हीं, तो पूरा अवश्य सुनेगा तो आएए मन गणेश भगवान का ध्यान करते हुए, पूरे भक्ति भाव से श्रवन करते हैं कथा का विनायक चतुर्थी की पुराणी कथा के नुसार, एक पार भगवान शिव तथा माता पार्वती नर्मदा नदी के किनारे बैठे थे वहाँ माता पार्वती ने भगवान शिव से चोपड़ खेलने के लिए कहा, शिव जी भी तयार हो गए, लेकिन ये समझ नहीं आ रहा था कि दोनों के बीच हार और जित का निर्मे कौन करेगा, कौन जिता, कौन हारा ये कौन बताएगा इसी सोच विचार के बेच भगवान शिव जी ने कुछ तिन के इकठे करके एक पुतला द्यार किया, और उसमें जान फूंख कर उसे बालक बना दिया, और उस बालक को माता पार्वती ने बताया कि उसे खेल का नीर्ने लेना है, खेल प्रारंब हुआ, और भगवान शिव एवं माता पार्वती ने वह खेल तीन बार खेला, और उसमें खास बात यह थी, कि तीनों बार माता पार्वती ने ही उस खेल में विजय प्राप्त की, हलांकी जब उस बालक से पूछा गया, तब उसमें जूट बोल दिया, कि शिव जी ही खेल में विजय हुए है, यह दे बालक को श्राप दे शिर्जी ने ऐसा इसलिए किया था ताकि माता पार्वती के अंदर यह भाव भी उत्पन हो कि संतान की कुछ गलत करने पर मां को कठोर भी बिनना पड़ता है कथा पर वापिस आते हैं तो उस बालक को जब अपनी भूल का एहसास हुआ तो उसने माता से श्रमयाचना की माता से माफ़े मांगी और कहा कि मैंने ये अज्यान तवश किया है माता आप मुझे श्रमा करती जी तब माता पार्वती ने कहा यहां पर गणेश पूचन के लिए नाग कन्याएं आएंगी उनके कहे अनुसार तुम गणेश चीकले वरत रखना इस से तु और उनके बताया नुसार 21 चतुर्थी तक वो वरत किया उसकी श्रद्धा से गणपती जी बहुत प्रसन हुए उन्होंने बालक को मनोवांचित फल मांगने के लिए कहा तब उस पर बालक ने कहा हे विनायर आप मुझे इतनी शक्ति दीजिए कि मैं अपनी पैरों से चल कर अपने माता पिता के पास केलाश परवत पर पहुंच सको गणपती जी ने ततहस्तु कह दिया इसके बाद बालक अपने माता पिता के पास केलाश परवत पर पहुंचा वहां भगवान शिव को उसने बताया कि वो कैसे ठीक हुआ है बालक के कथना अनुसार महादेव ने भ व्रत के प्रभाव से माता पार्वती की नराजकी दूर हो गई। इसके बाद शिर्जी ने माता पार्वती को इस व्रत की महिमा बताई। उस समय मा पार्वती के मन में अपने बड़े पुत्र कार्टिके से मिलने की प्रबल इच्छा जागरित हो रही थी। उन्होंने शिरी की मनो कामना उको पूर्ण करने वाला माना चाने लगा अगर आपकी भी कोई मनो कामना है तो 21 चतुर्थी के व्रत पूरी श्रधा और विधी विधान से करें आपकी मनो कामना जुरूर पूर्ण होगी साथ ही जीवन के समस्त सुक्सु विधायं भी प्राप्त होंगी तो प्रेम से बोले गणपती महराज की जय चौत माता की कहान एक सेट से ठाने थे उनके एक बेटा और बहु थे बहु सब को भोजन करा के फिर स्वयम खाती थी एक पडोसन ऐसी भी थी जो की रोज पुश्ती कि बहु आज क्या बनाया खाया है बहु कह ठंडो बासी खाया एक दिन उसके पती ने उसको ऐसा कहते हुए सुन लिया और उसने सोचा कि आज तो मैं बहु सारे पकवान बनवाता हूं फिर देखता हूं मेरी पत्नी क्या कहती है उसने तरह तरह के पकवान बनवाए और घर के सभी लोगों ने एक साथ बैठकर भोज पत्नी उसने जाकर खुद ही अपनी पत्नी से पूछ लिया कि तुम रोज ऐसा क्यों बोलती हो कि हमने ठंडो बासी खाना खाया ऐसा क्यों कहती हो जबकि हम सब ने एक साथ बैठकर कई तरह के पकवान खाए उसकी पत्नी बोली हम जो खा रहे हैं वह हमारे माँ बाप की कम जिस दिन आप कमा कर लाओगे उस दिन मैं समझोंगी कि ताजा भोजन कर रहे हैं। यह सुनकर लड़के ने अपनी मां से कहा कि मैं बड़े शहर में कमाई करने के लिए जा रहा हूं। मां बुली बेटा अपने पास तो इतना धन है कि खाया नहीं खुटेगा। मां के मना करने पर भी बेटे ने सोयम कमाने का ध्रे निश्य कर लिया। और जाते समय अपनी पत्नी से कहा कि मैं जब तक कमा कर बहुत सा धन लेकर ना आ जाऊं। तुम चुलहे की आग मत बुझने देना। एक दिन क्या हुआ कि चुलहे की आग बुझ गई तो वह मन ही मन घबराने लगी कि कहीं मेरे पती किसी संकट में तो नहीं आ गए। जल्दी से पडोस में से आग लाकर चुलहे में रख दू। ऐसा सोचकर वह पडोस में गई, वहाँ पडोसन चौत माता का वरत पुझन कर रही थी। पडोसन ने कहा थोड़ी देर में आकर ले जाना। बहु ने पडोसन से पूछा आप यह वरत क्यों करती हैं, इससे क्या मिलता है। पडोसन ने कहा चौथ माता के इस वरत को करने से अन लक्षमी मिले और अपनी सभी मनोकामना पूरी होती हैं। अब बहु भी चौथ माता का वरत करने लगी। दिवार पर चौथ माता बनाई उस दिन घी गुड का चुर्मा बनाकर रात्री को चंद्रमा को अर्ग देकर वे तेरी पतनी बहुत याद कर रही हैं। घर जाकर उसकी चिंता मिटा। तु दुकान खोलकर कंकू केशर का पगलिया बनाकर बैठ चाना। आज तेरा हिसाब किताब चुकता हो जाएगा। अब तो चौथ माताने जैसा कहा था वैसा ही हुआ। उसने घर जाने की तयारी और गाड़ी भर के धन दौलत लेकर चल दिया। रास्ते में एक बड़ा सा काला नाक फन फेलाए बैठ गया और कहने लगा आज तुम्हें तुछे डसूंगा छोड़ूंगा नहीं। आज तेरी आयू पूरी हो गई है। सेठ ने लड़के से कहा आज जौत माता ने मुझ पर जा रहा हूं। वहां मेरी पत्नी बहुत चिंता कर रही है। मैं उससे मिलकर जरूर आउंगा। तब तुम मुझे डस लेना। नाक ने कहा तुम शपत पूरवक कहकर जाओ तो मैं तुम्हें जाने दूँगा। परन्तु लोटकर नहीं आये तो तुम्हारे घर आकर मै अपने घर पहुंचा। घर पर वह सभी से हंसी खुशी से मिला और भोजन करने के बाद उदास होकर बैठ गया। उसकी पत्नी ने उदास होने का कारण पूछा तो पत्नी ने काले नाक वाली बात बताते हुई कहा। यदी मैं उसके पास नहीं जाऊंगा तो वह घर आकर ह पत्नी मुझे दस लेगा। पत्नी बहुत चतुर थी बहुत चलाग थी उसने कहा कि आप घबराओ नहीं लेट जाओ मैं कूपाय करती हूँ। पत्नी ने कमरी की साथ पेड़ी धुई। पहली पेड़ी पर रेत, दूसरी पर इत्र, तीसरी पर गुलाल, फूल, चौथी प पेड़ी सजाकर बैठ गई। आधी रात होते ही नाग आकर पेड़ी चड़ने लगा। पहली पेड़ी पर रेत में लोट गया और कहने लगा कि सेट की बहु ने अराम तो बहुत दिया पर मैं अपने वचनों से बंधा हुआ हूँ, तो डसूंगा तो जरूर। इसी परका तो संसार में धरम करम और वरत पूजन को कौन मानेगा। अब तो गणेश ची, चंद्रमाची और चोथ माता ने उसे बचाने का विचार किया। चंद्रमाची ने उजाला किया, चोथ माता धाल बनी और गणेश जी ने तलवार लेकर नाग को मार दिया और धाल से धंक दि अब बहु भी थकी हारी सो गई दिन उगा तो लोग बेटे से मिलने आए परन्तु बेटा बहु तो उठे ही नहीं थे बहुत देर हो गई तो मा उन्हें उठाने गई मा ने सातों पेडियों पर जो कुछ देखा तो बहुत घबराई और बेटा बहु को आवाज लगाई बेटा बहु उठो तो देखो कि एक धाल तलवार वहां पड़ी है अब धाल उठाई तो वही काला नाग मरा हुआ पड़ा है बेटा बहु ने सोचा कि आज तो धरम करम ही आड़े आए जो भगवान गणेश जी और चौथ माता ने अपनी रक्षा की है हे चौथ माता आपने जैसी सेट की बहु बेटे की रक्षा की वैसे सब की रक्षा करना कथा को सुनने वाले सुनाने वाले और हुंकारा भरने वाले सभी की रक्षा करना तो बोलो चोथ माता की जय गणपती महराज की जय चतूर्थी तीथी पर चंद्र देव से चुड़ी ये कथा परणदी सुनने का विशेश महत्व है तो आईए पुन्य बढ़ाने वाली इस कथा को प्रसंचित मन से श्रवन करते हैं पराणी कथा के अनुसार एक बार गणेश जी ने शिर्वजी को पारवती से मिलने से रोका था वे अपनी माता पारवती की आग्यगा पालन कर रहे थे माता पारवती ने गणेश जी से कहा था कि किसी को भी मेरे कक्ष में आने मत देना जब शिवजी भगवान को गणेश जी ने रोका तो शिवजी क्रोधित हो गए और अपने त्रिशोल से गणेश जी का सिर धर से अलग कर दिया जब माता पार्वती को ये बात मालूम हुई तो उन्हों ने शिवजी भगवान से गणेशी को पुन्ह जेवित करने के लिए कहा तब शिवजी भगवान ने गणेशी के धर्ड़ पर हाथी का सिर लगा दिया और उन्हें जेवित कर दिया इसके बाद एक दिन चंद्रदेव गणेशी का ये स्वरूप देकर हंस रहे थे उनका मजात कर रहे थे ऐसा करते हुए गणेशी ने चंद्रदेव को देख लिया चंद्रदेव को अपने सुन्द स्वरूप का बहुत घमंड था तब गणेश जी ने चंद्रदेव को शाप दिया कि अब तुम धीरे धीरे ख्षीन होने लगोगे ये शाप सुनकर चंद्रदेव ने गणेश जी से ख्षमा मांगी तब गणपती जी ने कहा कि ये शाप निश्वन तो नहीं हो सकता लेकिन इसका प्रभाव कम हो सकता है तुम चतुर्थी का व्रत करो इसके पुन्ने से तुम फिर से बढ़ने लगोगे चंद्रदेव ने ये व्रत किया इसी घटना के बाद से चंद्र क्रिशन पक्ष में घटता है और फिर शुकल पक्ष में बढ़ने लगता है पूर्णिमा तिथी पर चंद्र अपना पूर्ण स्वरू प्राप्त कर लेता है गणेशी के वर्दान से ही चतूर्थी तिथी पर चंद्र दर्शन करने का विशेश महत्व है इस दिन वरत करने वाले भक्त चंद्र दर्शन के बाद ही भोजन करहन करते है तो प्रेम से बोले चंद्र देवता की जय गणपती महराज की जय जै गण पति सद गुण सदन कविवर बदन कृपाल विघन हरण मंगल करण जै जै गिरी जालाल जै जै गिरी जालाल जै जै गण पति गण राजु मंगल भरण करण शुब काजु जै गज बदन सदन सुखदाता विश्व विनायक बुद्धि विधाता वक्र तुंड शुच शुण्ड सुहावन तिलक त्रिपोंड भालमन भावन राजित मनी मुक्तन उर माला स्वण मुकुट शिर नयन विशाला पुस्तक पाणी कुठार त्रिशोलं मोदक भोग सुगंधित फोलं सुन्दर पितांबर तंसाजित चरण पादुका मुने मन राजित धन शिव सुवन शडानन भ्राता गौरि ललन विश्व विधाता रित्ति सित्त तव चमर सुधारे मुशक वाहन सोहत द्वारे कहू जनम शुब कथा तुम्हारे अतिशुच पावन मंगल कारे एक समय गिरी राज कुमारे पुत्र हेतु तब किन हो भारे भयो यग्य जब पूर्ण नूपा तब पहुच्यो तुम्ह दरे द्वेज रूपा अति थी जानी कई गौरे सुखारे बहु विधि सेवा करे तुम्हारे अति प्रसन हवै वर दिन हा मातु पुत्र हित जो तब किन हा मिल ही पुत्र तुही पुत्थी विशाला बिना गर्ब धारण यही काला गणनायक गुण ग्यान निधाना पूजित प्रथम रूप भगवाना असकही अंतर धान रूप वहे पलना पर बालक स्वरूप वहे बनीश शोरुदन जब हे तुम ठाना लखी मुख सुख नही गौरे समाना सकल मगन सुख मंगल गावही नभते सूरन सुमन वर्शावही शंभू मा बहुदान लुटावही सुर्मुन जन सुत देखन आवही लखी अति आनन्द मंगल साजा देखन भी आए शनी राजा निजव गुण गुण शनी मनमाही बालक देखन चाहत नाही गिर्जा कच्छो मन भेद बढ़ायो उत्सव मोरन शनी तुही भायो कहन लगे शनी मन सकुचाई का करिह उशिशो मोही दिखाई नहीं विश्वास उमा और भयो शनी सो बालक देखन कहयो पड़ते ही शनी द्रिग कोण प्रकाशा बालक सिरूडी गयो आकाशा गिर्जा गिरी विकल वही धर्णी सो दुख तशा गयो नहीं वर्णी हाहा कार मचयो कैलाशा शनी किनियो लखी सुत का नाशा तुरत करूल चड़ी विश्णू सिधाई काटी चक्र सो कच शिर लाए बालक के धड़ उपर धार्यो प्राण मंत्र पढ़ी शंकर डार्यो नाम गणेश शंभुत अब के नहीं प्रथम पुझ्य बुधि निधिवर दे नहीं बुधि परिक्षा जब शिव किन हा पृत्वी कर प्रदिक्षिन लेन हा चले शडानन भर्मी भुलाए रचे बैट तुम बुधि उपाए चरण मातु पितु के धर लिन है तिन के साथ प्रदिक्षिन किन है धनी गणेश कही शिव ही हर्शे नभते सुरन सुमन बहु बरसे तुम्हरी महीमा बोधि बड़ाई शेश सहस मुख सकेना गाई मैं मतीहीन मलीन दुखारी कर हूं कौन विधी विन तुम्हारी भजत राम सुन्दर प्रभुदासा जग प्रयाग ककरा दुरवासा अब प्रभुदाया देन पर केजे अपनी भाक्ति शक्ति कच्छो देजे श्री गणेश यह चालेशा पाठ करेधर ध्यान नितनव मंगल क्रिह बसे लहे जगत सन्मान सबंध अपन सहस्त्रदश रिशे पंचमी देनेश पूरण चाली साभयों मंगल मूरती गणेश प्रेम से बुल्य गणपती महराज कीजे श्री संकत नाशन गणपती स्तोत्र श्री गणेशाय नमहा नारद उवाच प्रणम्या शिरसादेवं गवरे पुत्रं विनायकं भक्तावासं स्मरै नित्यं आयुह कामार्थ सिथ्थये प्रतमं वक्रतुंडंचा एकदंतं द्वित्यकं तृत्यं क्रेष्ण पिंगाक्षं गजवक्त्रं चतुर्थकं लंबोधरं पंचमंचा शष्टं विकटमेवचा सप्तं विधन राजेंद्रं धूम्रवर्णं तथाष्टकं नवमं भालचंद्रंचा दशमं तू विनायकं एकादशं गणपतें द्वादशं तू गजाननं द्वादशैतानी नामानी त्री संध्यम यह पठे नरह नाचा विघन भयं तस्या सर्वसिध्धी करम प्रभो विध्यार्थी लभते विध्यां धनार्थी लभते धनम पुत्रार्थी लभते पुत्रान मोक्षार्थी लभते गतिम् जबेद गणपती स्त्रोतं चड़ भिर्मा सै फलं लभेत समचरेण सिधिम्चा लभते नात्र संशयह अश्टभ्यो भ्रामने भ्याष्चा लिखित्वा यह स्मर्पयेत तस्य विद्या भवेत्सर्वा गणईशस्य प्रसादतह इती श्री नारत पुराणे संकट नाशन गणेश स्तोत्रम संपूर्णम जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा मता जाकी पारवती पिता महां देवा एक दंत दयावंत चार भुजाधारी माथे सिंदूर सोहे मूसी की सवारी पान चड़े फूल चड़े और चड़े मेवा लडवन का भोग लगे संत करे सेवा जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा मता जाकी पारवती पिता महां देवा अंधन को आंख देत कोडिन को काया बांजन को पुत्र देत निर्धन को माया सूर शाम शर्णाय सफल कीज सेवा मता जाकी पारवती पिता महां देवा जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा मता जाकी पारवती पिता महां देवा दीनन की लाज रखो शंबु सतेकारी कामना को पुरा करो जाऊं बलिहारी जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा मता जाकी पारवती पिता महां देवा मता जाकी पारवती पिता महां देवा प्रेम से बोलिये गणवती महराज की जय शिव पारवती भगवाने की जय सर्व देवी देवताओं के जय उमीद करती हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो लाइक करकी कमेंट में जयकारा जुरूर लगाईएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जुरूर कीचेगा मिलते हैं अगरी वीडियो में तब तक की निए जय श्री गनेश